bhagalpur के बरारी थाना क्षेत्र स्थित मेडिकल कॉलेज के समीप तेज रफ्तार ट्रक ने एक दिव्यांग के ट्राईसाइकिल में जोरदार टक्कर मार दिया, जिससे घटनास्थल पर ही दिव्यांग युवक की मौत हो गई। वहीं घटना के बाद ट्रक ड्राइवर गाड़ी छोड़कर मौके से फरार हो गया। इधर घटना की सूचना मिलते ही बरारी थाना पुलिस के साथ साथ ट्रैफिक डी एस पी भी घटनास्थल पर पहुंचे और सबको कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। घटना को लेकर बताया जा रहा है कि ट्राईसाइकिल चला रहा दिव्यांग युवक मेडिकल कॉलेज के पास सड़क पार कर रहा था। इसी दौरान घर बनाने के कार्य में लगे मसाला बनाने वाले ट्रक के द्वारा दिव्यांग युवक के ट्राईसाइकिल में जोरदार टक्कर मार दी, जिससे उसकी घटना स्थल पर ही मौत हो गई। वहीं प्रत्यक्षदर्शियों का कहना है कि मृतक युवक बरहपुरा का रहने वाला है और उसका नाम आशीष कुमार बताया जा रहा है।
बड़ी दुखद घटना है। एक ट्राई साइकिल पे विकलांग था पर लड़का, उसको वो मिक्सर गाड़ी है, बीच दिन में इतना पी पॉश एरिया है, भीड़ में चलता है, कैसे लगी नहीं, मतलब ये अब मालूम हुआ कि एक्सीडेंट कर गया, भागे भागे आए तो देखते बच्चे उस लड़के का डेथ हो गया है। मिक्सर मशीन छोड़ के ड्राइवर भाग गए। वाहन को सीज करके अभी गौशाला रोड में थाना के पास लगाएगा, सिपाही के साथ भेजा गया है।
वर्ष दो हज़ार दो में bhagalpur के नाथनगर थाना क्षेत्र अंतर्गत हुए राजकिशोर यादव हत्याकांड मामले में A D J two court Manoj Kumar Dwivedi की अदालत ने हत्याकांड में शामिल पांच अभियुक्तों को आजीवन कारावास की सजा सुनाई। कोर्ट ने सजा के साथ इस हत्याकांड में शामिल सभी अभियुक्तों पर अर्थदंड भी लगाया है। घटना को लेकर बताया जा रहा है कि वर्ष दो हज़ार दो में जब मृतक राजकिशोर यादव घोड़ा पर चढ़कर अपने खेत से घर वापस आ रहा था, तभी इसी बीच हथियार से लैस पांचों आरोपियों ने गोली मारकर राजकिशोर यादव की हत्या कर दी थी। वहीं इसके बाद मृतक के पिता मनरूप यादव के बयान पर नाथनगर थाने में मामला दर्ज कराया गया था, जबकि कोर्ट में सुनवाई के बाद दोषी पाए गए पांचों दोषियों को अदालत ने आजीवन कारावास और आर्थिक दंड की सजा सुनाई।
आदमी थे सीताराम सीताराम यादव, पप्पू यादव, और शंभू यादव, रामा रामू यादव और अजय यादव, टोटल पांच आदमी था।
हम्म। क्या सजा मिली है सर?
आजीवन कारावास का सजा मिला है।
किस चीज़ के लिए?
इसमें राजकिशोर यादव के हत्या को लेकर हुआ, दो हज़ार दो में हुआ, नाथनगर में हुआ था, बहियार में हुआ था।
कब हुआ था हत्या सर? कहाँ? क्या कारण था हत्या का सर?
ये लोग तो बताया कि जमीन विवाद को लेकर हत्या हुआ था। भूमि
किनके के कोर्ट के द्वारा सुनाया गया?
सेकेंड ए डी जे मनोज कुमार द्विवेदी साहब के कोर्ट से।
तिलकामांझी bhagalpur विश्वविद्यालय के कुलपति शुक्रवार को विश्वविद्यालय थाना पहुंचे, जहां कुलपति ने थाना प्रभारी से छात्रों के खिलाफ मामला दर्ज नहीं करने की बात कही। दरअसल पीजी बॉयज हॉस्टल और विश्वविद्यालय के अस्पताल में बरसात का पानी प्रवेश कर जाने के बाद गुरुवार को नाला काटकर छात्रों और विश्वविद्यालय के अधिकारियों के द्वारा भैरवा तालाब में पानी बहा दिया गया था। बता दें कि स्मार्ट सिटी के तहत भैरवा तालाब में सौंदर्यीकरण का कार्य कराया जा रहा है और छात्रावास एवं अस्पताल में पानी भर जाने से छात्रों एवं विश्वविद्यालय कर्मियों द्वारा नाला काटकर तालाब में पानी बहा देने पर सौंदर्यीकरण कराने वाली कंपनी ने विश्वविद्यालय थाना में छात्रों के ऊपर एफ I R करने के लिए आवेदन दिया था। वहीं छात्रों की शिकायत मिलते ही प्रोटोकॉल की परवाह किए हुए टी एम बी यू के कुलपति सीधे थाने पहुंच गए और कंपनी द्वारा दिए गए आवेदन पर छात्रों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज नहीं करने के बाद विश्वविद्यालय थाना प्रभारी से कही। साथ ही कुलपति ने कहा कि इस मामले की जांच विश्वविद्यालय प्रशासन द्वारा अपने स्तर से की जाएगी।
उन्होंने शिकायत की कि हम हम लोगों पर एफ I R किया गया और कंस्ट्रक्शन कंपनी जो भैरवा तालाब में ये, ये जो विश्वविद्यालय के अंतर्गत जो हॉस्टल में रह रहे हैं छात्र, अगर कोई वाद विवाद होती है तो उसका मतलब एफ I R करने के are they criminals and they are the student of the university who are living outside the district, गांव के, देहात के या दूसरे जिला के लोग पढ़ने के लिए आए और एफ I R कर दिया। एफ I R किसी भी हालत में नहीं होने दूंगा, मैं बता देता हूँ, इसलिए कि हमारे छात्र तो कोई यहाँ पढ़ने के लिए आए हैं, उसके लिए उसकी जांच की जाएगी। मैं एक कमेटी बनाऊंगा, है ना, दोनों पक्षों को देख करके देखेंगे। प्रॉक्टर के अध्यक्षता में एक कमेटी होगी जिसमें थाना इंचार्ज होंगे, उसके जो भी मैनेजर होंगे या जिसने भी लिखा है उसको बुलाया जाएगा और एक आपस में देखा जाएगा कि कौन पक्ष दोषी है। क्योंकि उसने अगर लिखा एप्लीकेशन तो हमारे छात्रों ने भी आवेदन दिया थाना में ना, तो ऐसी परिस्थिति में थाना इंचार्ज हैं, बड़ी एक्टिव हैं कि जब से आए हैं पूरा स्टूडेंट की समस्या जहाँ भी होती है विद इन मिनट पहुँचते हैं। मैं आपको बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ और मैं सीनियर एस पी साहब को और डी एस पी जितने भी हैं, मैं आपके कार्यकलाप को बताता रहता हूँ।
bhagalpur जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन के निर्देश पर सुल्तानगंज सी ओ अमित राज के नेतृत्व में नगर परिषद के कर्मचारियों के द्वारा प्लास्टिक बैन को लेकर सघन छापेमारी अभियान चलाया गया। इस दौरान सी ओ अमित राज ने प्लास्टिक उपयोग कर रहे कई दुकानदारों को पकड़कर जुर्माना वसूलने के बाद हिदायत देते हुए छोड़ दिया। अंचलाधिकारी ने कहा कि सभी दुकानदारों को आवश्यक दिशा निर्देश देकर आगे से प्लास्टिक उपयोग करते पाए जाने पर प्राथमिकी दर्ज कर दुकान को सील कर देने की बात कही गई है। इस दौरान सी ओ अमित राज ने बताया कि डी एम के निर्देश पर प्लास्टिक उपयोग करने वालों के विरुद्ध सघन छापेमारी अभियान चलाया गया, जबकि कई दुकानदारों को प्लास्टिक उपयोग करते पकड़े जाने पर फाइन वसूल कर सख्त हिदायत भी दी गई। मौके पर नगर परिषद के कर्मचारी समेत कई पुलिसकर्मी मौजूद थे।
डी एम साहब के आदेश के कारण जैसे चीफ सेक्रेटरी का आदेश था कि जो मेला क्षेत्र हमारा होगा वो पूर्णतः सिंगल यूज प्लास्टिक से बैन रहेगा, उस उस एरिया में नहीं है। इसी में थोड़ी सी इसमें सघन छापेमारी की गई। छापेमारी के क्रम में जिन लोगों के पास सिंगल यूज प्लास्टिक मिला है उनके ऊपर फाइन किया गया है।
bhagalpur व्यवहार न्यायालय के पास से शुक्रवार की दोपहर ई रिक्शा की चोरी का मामला सामने आया है। इसको लेकर ई रिक्शा चालक ने जोगसर थाने में आवेदन देकर पुलिस अधिकारी से गुहार लगाई है। वहीं खंजरपुर कोयला घाट निवासी टोटो चालक विकास कुमार ने बताया कि रिक्शा चोरी होने के कुछ देर बाद काफी ढूंढा, लेकिन टोटो का कुछ भी पता नहीं चल पाया, जिसको लेकर थाने में आवेदन देकर इसकी सूचना पुलिस को दी है। साथ ही बताया कि फिलहाल जोगसर थाना पुलिस टोटो चोरी मामले की जाँच करने की बात कह रही है।
हम आए सर, सर एक आवेदन विषय यही है कि मेरा ई रिक्शा इस आसमानी कलर का था। वकील साहब के पास व्यवहार न्यायालय के ठीक दाहिने साइड रोड के उस वो साइड लगाकर वकील साहब से मिलने गए और दस मिनट में वापस आए तो देखते हैं अचानक ई रिक्शा गायब है, जिसका नंबर है B R ten E E B R ten E R सड़सठ तिहत्तर, आसमानी कलर का है।
कब से चला रहे थे रिक्शा?
हम सोलह महीना से चला रहे थे।
अपना था कि भाड़े पर चला?
अपना लिए थे कि कुछ कर्जा बयान लेकर।
कहाँ घर है?
कोयला घाट छोटी खंजरपुर।
नाम क्या हुआ?
विकास कुमार, पिताजी का राम जन्म यादव।
सर दर्द, चक्कर आना, गर्दन दर्द, कमर दर्द, लो बैक पेन, स्पॉन्डिलाइटिस, लकवा, पैरालिसिस, गठिया, साइटिका, पोलियो, घुटनों का दर्द, आर्थराइटिस, नसों का सूखना, frozen shoulder, ligament, cartilage, sports injury, spinal cord injury, हाथ पैर सुन्न लगना जैसी अन्य बीमारियों का इलाज करवाए। Doctor Praveen Kumar Jha, physiotherapist, advance neuro diagnostic and physiotherapy centre, Gramin bank के नीचे, हटिया रोड, तिलका मांझी, bhagalpur, बिहार। कॉल करें nine four three one double four double six double zero.
तो आपके लिए बहुत ज़्यादा सुविधाजनक है क्योंकि पास में ही नागरमल है। मार्केटिंग करिए और रिलैक्स होने के लिए सैलून को ज़रूर यूज़ करें। स्पेशली ब्राइडल मेकअप के लिए इन्होंने जो अरेंजमेंट्स किए हैं, all the products they are using are under their professionals, so you can trust.
Bhagalpur में पिछले कई दिनों से हो रही बारिश के बाद गंगा के जलस्तर में तेजी से वृद्धि होने लगी है। वहीं इसको लेकर नाथनगर प्रखंड के दिलदारपुर बिंटोला गांव चारों ओर से गंगा के पानी से घिर चुका है, जिससे गंगा का पानी धीरे धीरे गांव में प्रवेश करने लगा है और गांव में बाढ़ के हालात बन गए हैं। हाल यह है कि ग्रामीणों को आवागमन के लिए छोटी डेंगी का सहारा लेना पड़ रहा है और गांव के मवेशियों को भी पानी में ही खड़ा रहना पड़ रहा है। इधर ग्रामीणों का कहना है कि वर्षा और गंगा के जलस्तर में वृद्धि से आए बाढ़ के कारण वे सभी गांव में जल कैदी बनकर रह गए हैं, लेकिन उन लोगों को जिला प्रशासन की ओर से कोई मदद या राहत की व्यवस्था अब तक नहीं की गई है, जिससे वे सभी अपने परिवार और मवेशियों के साथ काफ़ी परेशानियों का सामना करने को विवश हैं।
से पार करते हैं और जंगल देखिए रहे हैं, कुंभल सब पूरे तरह से किसी तरह डेंगी पर दस बापू तो बैठकर कुंभली को फाड़ते चीरते हुए पार करते हैं। पूरा कष्ट है। रात में एक महिला डिलीवरी पर्सन थे, उसको किस तरह हम लोग पहुंचाए हैं तो हम ही लोग जानते हैं सर।
पानी कितना बढ़ रहा है?
पानी दो दिन में लगभग तीन हाथ से ऊपर पानी बढ़ गया है।
कब तक पानी लगता है कि गांव में भी अब अंदर है?
दो दिन के अंदर लग रहा है कि हम लोग यहाँ से फिर भाग खाली हो जाएंगे।